आज के इस वीडियो में मैं आपको मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से यहाँ पर जूनियर इंजीनियर लेवल की वैकेंसी और असिस्टेंट इंजीनियर लेवल की वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि यहाँ पर डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। कुछ पोस्ट में एम ई एम टेक वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और लगभग लगभग सभी ब्रांच के लिए वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। अगर आप किसी भी ब्रांच से बिलोंग करते हैं तो बिल्कुल आप इसमें अप्लाई कर पाओगे। तो सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा। इसमें है ऑल इंडिया से कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हैं अप्लाई कर सकते हैं। और अच्छी बात यह है कि इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको पे नहीं करना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो सभी कुछ जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिए और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक कर दीजिएगा, जिनसे हमें मोटिवेशन मिलती रहती है आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन लाने के लिए। और इसी तरह के जॉब्स वैकेंसी की अपडेट पाने के लिए चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रख सकते हैं। बहुत सारे ऐसे नोटिस पीडीएफ है वैकेंसी जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता हूँ, तो आपको हमारे Telegram चैनल या WhatsApp group या व्हाट्सअप चैनल मिल जाती है। लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन या कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में दिया गया, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिएगा, वहाँ पर भी आपको सभी लेटेस्ट अपडेट नोटिस पीडीएफ मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सकते हैं ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और ये आपको रेलवे की तरफ से देखने को मिले, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से, जिसमें कि यहाँ पर आप पोस्ट देख सकते हैं। पोस्ट का नाम है सेक्शन इंजीनियर। आपको रेलवे में JE का पोस्ट पे आपको सेक्शन इंजीनियर, उसको भी JE का जो भी पोस्ट होता है जूनियर इंजीनियर को सेक्शन इंजीनियर ऐसी भी आपको बोला जाता है। तो अभी आपको यहाँ पर देख सकते हैं बैचलर डिग्री या डिप्लोमा, बहुत सारे अलग अलग ब्रांचेज, बहुत सारे अलग अलग पोस्ट है। इसकी जो वैकेंसी की संख्या है यहाँ पर एक सौ बीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस ये एडवर्टाइजमेंट नंबर है। इसी तरीके से अलग अलग जो भी वैकेंसीज है इसमें सभी का अलग अलग वैकेंसी नंबर है, तो आप इसके माध्यम से अप्लाई कर पाओगे। तो पहले मैं आपको अच्छे से मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। यहाँ पर पोस्ट का नाम है section engineer, qualification bachelor degree in civil engineering और इक्विवेलेंट, और अगर आप डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में कर रखें तो भी अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखोगे साइट इंजीनियर का पोस्ट है, इसकी वैकेंसी नंबर एक सौ उन्नीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस है, जिसमें कि bachelor degree in civil engineering या डिप्लोमा अगर आप सिविल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये ब्रिज सिविल ट्रैक में आपको देखने के लिए मिल रही है। इसके बाद यहाँ पर साइट इंजीनियर सिविल का पोस्ट है, जिसमें कि आपको सेम बैचलर डिग्री या डिप्लोमा अगर आप सिविल में कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। और भी ब्रांचेज के लिए दी गई है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो कमेंट सेक्शन में जो भी आपका ब्रांच हो जरूर बताइए, कौन से ब्रांच से आप डिप्लोमा के हैं, कौन से ब्रांच से आप बी बी टेक के हैं या कौन से ट्रेड से I T I के हैं, ताकि आने वाले जो भी वीडियो या वैकेंसीज होंगी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। ये साइट इंजीनियर ट्रैक में है, जिसमें कि आप बी बी टेक या डिप्लोमा सिविल से कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर ये साइट इंजीनियर का ब्रिज में है, जिसमें कि बैचलर डिग्री सिविल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं या डिप्लोमा, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एक पोस्ट है डिजाइन इंजीनियर सिविल का, इसमें भी डिप्लोमा या बी बी टेक सिविल का दिया गया है। इसके बाद quality assurance quality control manager का पोस्ट है, इसमें भी diploma B B tech civil का। उसके बाद यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट का पोस्ट है, इसमें भी diploma B B tech civil से कर रखे हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर साइट सर्वेयर का है, इसमें भी सेम है। उसके बाद यहाँ पर आप नेक्स्ट ब्रांच की है जो कि site engineer S N T में है, सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन में, जो कि एक सौ पच्चीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस इसकी वैकेंसीज नंबर है। ग्रेजुएट अगर आप बैचलर डिग्री अगर कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में तो अप्लाई कर सकते हैं। और में करके हैं diploma in electrical electronics engineering से अगर आप कर रखे हैं यहाँ पर तो अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है ये आपको देखने के लिए मिल रही है सेक्शन इंजीनियर इलेक्ट्रिकल में। ये भी JE लेवल का पोस्ट है, जिसमें कि अगर आप यहाँ पर bachelor degree B B tech electrical branch में कर रखें या डिप्लोमा कर रखें इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट है डिजाइन इंजीनियर इलेक्ट्रिकल का, जिसमें कि यहाँ पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में बी बी टेक या डिप्लोमा कर रखें तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर site engineer O H E power में, इसमें भी इलेक्ट्रिकल वालों के लिए दी गई है। इसके बाद यहाँ पर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का पोस्ट है, जिसमें graduate degree in any discipline, तो इसमें किसी भी ब्रांच से यहाँ पर बिलोंग करते हैं जरूर से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप ग्रेजुएशन कर रखे हैं बी बी टेक या नॉन टेक्निकल फील्ड में तो भी आप यहाँ पर ऑल ब्रांच सभी लोग यहाँ पर एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट का नाम है असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर, वैकेंसी का जो नंबर है एक सौ उनतीस ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस। इसके बाद यहाँ पर साइट इंजीनियर पावर में है, जिसमें कि बी बी टेक अगर आप electronics engineering, electronics and communication engineering में कर रखें या सेम ब्रांच में डिप्लोमा कर रखें तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो इस पीडीएफ में जो है वैकेंसी नंबर 116 से लेकर के 130 तक दिया गया है और एक दो तीन पीडीएफ है, तीन पीडीएफ अलग अलग यहाँ पर रिलीज की गई। ये दूसरा पीडीएफ है जिसमें कि वैकेंसी नंबर 107 से लेकर के 115 तक यहाँ पर दिया गया। इसमें भी देख सकते हैं बैचलर डिग्री सिविल इंजीनियरिंग से कर रखे हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। प्रोजेक्ट लीडर सिविल का ये पोस्ट है। इसके बाद यहाँ पर जो नेक्स्ट वैकेंसी है, अगर आप यहाँ पर बैचलर डिग्री कर रखे हैं सिविल ब्रांच में तो अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर बैचलर डिग्री सिविल में कर रखे हैं टीम लीडर डिजाइन एक्सपर्ट। उसके बाद एक पोस्ट है 110 24, ये आपका रेसिडेंट इंजीनियर का पोस्ट है, जिसमें कि बैचलर डिग्री अगर आप सिविल में कर रखे हैं या डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल में तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद एक और पोस्ट है जिसमें कि सिविल में अगर आप डिप्लोमा या बी बी टेक, उसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स ब्रांच में अगर आप यहाँ पर B B tech bachelor degree in engineering electronics engineering या डिप्लोमा कर रखे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग में तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर bachelor degree in electrical engineering, उसके बाद यहाँ पर डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग, उसके बाद आप यहाँ पर देखोगे तो मास्टर डिग्री अगर आप यहाँ पर एम ई एम टेक कर रखे हैं स्ट्रक्चरल इंजीनियरिंग में या बी बी टेक यहाँ पर कर रखे हैं सिविल में या डिप्लोमा कर रखे हैं सिविल में तो अप्लाई कर सकते हैं इंजीनियर डिजाइन का ये पोस्ट। ये जो नोटिफिकेशन है अभी आपको मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे की तरफ से देखने के लिए मिल रही है। रेलवे रेल मंत्रालय के अंदर में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पीएसयू है एक R I T S limited, rail India technical economic service limited PSU है, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे के अंदर में आती है। तो इसके तरफ से आपको वैकेंसी देखने को मिल रही है। गवर्नमेंट की कंपनी है तो यहाँ पर जो आपको ये गवर्नमेंट की तरफ से रेल मंत्रालय की तरफ से आपको वैकेंसी यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें अलग अलग यहाँ पर ब्रांचेज के लिए अलग अलग यहाँ पर पोस्ट है। अर्जेंट बेसिक पर ये वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं R I T S limited is in urgent need of dynamic and hard working professional as under. तो अभी जो है जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड है जरूर से अप्लाई कर सकते हैं। डायरेक्टली आपको वॉक इन इंटरव्यू के आधार पर आपको इसमें जॉब मिलने वाली है। तो कैसे इसको अप्लाई करना है आगे मैं आपको बताऊँ। देख सकते हैं ये इसका Official Website है आर आई टी एस लिमिटेड का। तो ये वैकेंसी वाले सेक्शन में अभी जो है वैकेंसी यहाँ पर आउट की कर दी गई है, जो कि आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर तीन अलग अलग रिक्रूटमेंट की पीडीएफ यहाँ पर आउट की गई है, जिसमें कि यहाँ पर पहला पीडीएफ में आपको यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिलेगी एक एक सौ इकतीस ओब्लिक दो हज़ार चौबीस, दूसरी पीडीएफ में एक सौ सोलह से लेकर के एक सौ तीस तक की वैकेंसी है और तीसरी पीडीएफ में 107 से लेकर के 115 तक की वैकेंसीज है। सभी के लिए लास्ट डेट यहाँ पर 16 अप्रैल 2024 है, रात के दिन के ग्यारह तीस ए एम तक आप इसको अप्लाई कर पाओगे। और यहाँ पर एक वैकेंसी की लास्ट डेट सोलह चार दो हज़ार चौबीस है, ये आपको 12 बजे तक अप्लाई कर सकते हैं रात के। यहाँ पर आपको व्यू का सेक्शन दिख रहा है, इस पर सामने में क्लिक करके तीनों पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिएगा। मैं इसी पेज का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद जो भी वैकेंसीज नंबर होंगी उसके सामने में आपको सभी डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएंगे। कुछ सभी पोस्ट में जो है कुछ ना कुछ एक्सपीरियंस यहाँ पर मांगा गया है, तो अगर आपके पास कुछ एक्सपीरियंस होगा तो आप, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं होगा तो आप इसमें अप्लाई नहीं कर पाओगे। यहाँ पर जो भी आपका ब्रांच हो ज़रूर से कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि कौन से ब्रांच से आप डिप्लोमा किए हैं, कौन से ब्रांच से बी बी टेक और कितने ईयर का आपके पास एक्सपीरियंस है, ताकि आने वाले जो अपडेट होंगी आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिलेगी। यहाँ पर अगर अप्लाई करना चाहते हैं तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन वाले लिंक पर क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अप्लाई ऑनलाइन के नाम से डायरेक्ट लिंक मिलेगा, उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आप लोग इसके जो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन पोर्टल है वहाँ पर आप पहुँच जाओगे, जिसमें कि बेसिक से डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करने होंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले कौन से वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं, तो यहाँ पर देख सकते हैं वैकेंसी का नंबर दिया गया है। तो जो भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं उसको आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं 105, 106, उसके बाद यहाँ पर 107, 108। तो जो भी पोस्ट अभी मैंने आपको वैकेंसी नंबर दिखाया था आपको पीडीएफ में देख लेना है कि किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं और किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं। तो उसके बाद आप इसको अप्लाई कर लीजिएगा। जैसे आप उस वैकेंसी को सिलेक्ट करोगे तो ये वैकेंसी यहाँ पर आपको पोस्ट का नाम देखने के लिए मिल जाएगा और यहाँ पर आपको नेम ऑफ the applicant डालना है। उसके बाद यहाँ पर फादर्स नेम, जेंडर सेलेक्ट करना है। उसके बाद किस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं, जो सेंट्रल लेवल के लिए वैकेंसी है, date of birth, mobile number, email ID, confirm email ID. उसके बाद ये सभी में जो भी आपके लिए एप्लीकेबल हो अपने अनुसार से इसको यस और नो कर लेना है। उसके बाद आपसे यहाँ पर पूछा जाएगा कि have you come to know about advertisement, तो ये आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा कोई सा, आपको कैसे पता चला इस वैकेंसी के बारे में, तो आप यहाँ से सोशल मीडिया सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप लोग आगे बढ़िएगा, जिसमें कि आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा सबमिट का ऑप्शन, तो सबमिट पर क्लिक करके आप इसको आगे सबमिट करोगे तो ये आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। उसके बाद और भी बेसिक से डिटेल्स आपसे पूछे जाएंगे, वो सभी कुछ डाल करके आप इसको सबमिट कर दीजिएगा तो आपको ये फाइनली सबमिट हो जाएगा। कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको यहाँ पर पे नहीं करना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इसको अप्लाई कर पाओगे। और ऑल इंडिया से कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हैं बिल्कुल आप इसमें एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर नहीं रखा गया। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सभी के प्यार और सपोर्ट की वजह से आज जो है आप सभी का चैनल यहाँ पर नब्बे हज़ार की फैमिली यहाँ पर कंप्लीट कर चुका है। इसके लिए मैं आप सभी को बहुत सारे thanks you यहाँ पर बोलना चाहूँगा और आप सभी ऐसे ही प्यार और सपोर्ट बनाए रखिए ताकि जल्द से जल्द जो है चैनल हंड्रेड के कंप्लीट कर जाए। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स हैं जो चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियो देखते हैं लेकिन अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो उन लोग से रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले भी अपडेट आपको मिलती रहेंगी।
देख सकते हैं ये हमारा Telegram चैनल है, यहाँ पर आपको बहुत सारे अपडेट मिलती रहती है, यहाँ से ज़रूर से ज्वाइन होकर करिएगा। Telegram पर आकर के सर्च करोगे KKSINDIAN तो भी आपको मिल जाएगा, या डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया गया होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप यहाँ से डायरेक्टली ज्वाइन हो सकते हैं। अगर आप व्हाट्सअप पर अपडेट चाहते हैं तो व्हाट्सअप का ग्रुप है, चैनल है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, व्हाट्सअप से भी आप ज्वाइन होकर के रह सकते हैं। व्हाट्सअप पर भी आपको सभी अपडेट मिलती रहती है। डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सअप नंबर दिया गया है, उस नंबर को सेव करके उस पर एक मैसेज कर दीजिएगा। जैसे ही मैसेज करोगे तुरंत आपको लिंक रिसीव होगा, तो वहाँ पर भी क्लिक करके आप Telegram, WhatsApp ग्रुप सभी जगह से ज्वाइन हो पाएंगे। सभी लिंक्स वगैरह आपको तुरंत सेंड कर दिया जाएगा। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।